नमस्कार दोस्तो हमारे रिष्ट यानि के हमारे कलाई में दर्द का तीन सबसे कॉमन रिजन होता है रिजन कोई सा भी हो मगर आज की इस वीडियो में मैं आपको बेस्ट ऐसे होम टिप्स और एक्सरसाइज बताऊंगा जिससे आपको ये तीनों प्रकार के दर्द में आपको बहुत आराम मिलेगा तो अगर आपको भी रिष्ट में पेन है तो बने रही हमारे वीडियो के साथ दोस्तो आगर बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चनल में नए है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करो आपको मिलते रहेंगे तो तीन सबसे इंपोर्टेंट कारण और सबसे कॉमन कारण है हमारे रिष्ट पेन में सबसे पहला कि हमारे रिष्ट के उपर में यहाँ एक नोडियूल notus 911 information हो जाता है अगर मैं फोड़ा सा close दिखा दो इसे एरिया में थोड़ा सबस्स जाता है कि निकलस जाता है नोडियूल demonstration होता है वो एक कॉमन कारण है हमारे रिष्ट में पेन 와서 स्बसेंड्रोम यानि कि हमारे जो पिर ग्र लिए यहां पर एक को चंड यो में यहाँ फे एक tunnel होता है ज्सकों लोके tutman गूलते हैं आनाडोमी में उसके अंदर से लस्के गुजररी होते वूजर mêmes वो किसी और से वहां हते थुढ़ा साय जाता है तो लस्कार फांस जाता है जिसका ने हाथों में दर मैं होता है सुना अन्रै जनजनाट सा भी होता है तिसरा एक करण है old injury यानि कि पुराना कोई दर्द है पुराना कोई आपको हमेशा वहांपे प्रेस करना है तो आप कैसे करेंगे आप अपना ओठा लेंगे मैं तोड़ा सा अगोठा लेंगे आप और फिर यहांपे जहांपे आपका swelling है वहाँ पे आप दमाएंगे हलका हलका फिर दबा करके एक circular motion में आप इस तरह से घुमाएंगे ठीक है circular motion में इस तरह से ये देखे इस तरह से ये आप daily जबी भी आपको time मिले जब आपको free हैं, office में बैटे हैं घर में हैं, जबी भी आपको फूर्सत हो, आप इस तरह से करें ठीक है उसके बाद ये तो है ही उसके बाद फिर इस तरह से exercise करते रहना है आपको हमेशा इस तरह से घुमाते रहना है, ठीक है उसके बाद दूसरा एक सबसे common करण है, Carple Tunnel Syndrome Carple Tunnel Syndrome में हमारे यहां पे wrist में pain होता और जहांजनाट से होते हैं, तो उसके लिए मैं आपको exercises बता देता हूँ सबसे पहला तो stretching exercise है इसमें आप क्या करेंगी कि मैं आपको side views में दिखा देता हूँ आप इस तरह से, इस तरह से stretch करेंगे, ये देखिए ये देखिए अगर मान लिजए और थोड़ा से stretch करना चाहते हैं तो आप अपना दूसरा हाथ लेंगे और इस तरह से stretch करेंगे, ये देखिए फिर छोड़ देंगे, फिर आप दूसरा हाथ का भी इस तरह से stretch करेंगे, ये stretching exercise है या फिर आप इस तरह से भी कर सकते हैं ये हो गया, इसका stretching आप इस तरह से भी आपको करना है ये थोड़ा सा आप अगर दूसरा हाथ का इस तरह से stretch करेंगे ये देखिए फिर ये इस तरह से और stretch करके आपको कम से कम 10 सेकेंड तक आप इसको hold करके रखेंगे, 10 से 20 सेकेंड तक ठीक है एक सेसन में आप 10 से 15 20 जितना भी आप कर सकते हैं करेंगे उतना बढ़ियां रहेगा ये तो था stretching exercise उसके बाद इसका strengthening exercise भी है आप simple आप इस तरह से करें और ये ये देखिए इसको इसे move करना है इस तरह से उपर नीचे इस तरह से move करें ये strengthening exercise हो जाएगा या फिर आप इस तरह से इस तरह से देखिए circumduction ये ये भी करें इससे भी आपको काफी relief हो जाएगा ये सब जो मैं exercise बता रहा हूँ ये लगबक जितने भी मैंने types बताए कारण बताए causes बताए उस सब में ये लागू होता है ये सब exercises ठीक है उसके बाद एक और exercise है ये हम लोग इसको grip strength exercise बोलेंगे ये आप एक gel ball है ये gel ball आप खरीद सकते हैं आपको online मिल जाएगा आप description में मैं लिंक देदोंगा मैं इसका डबबा दिखा देता हूँ कुछ इस तरह से ये दिखता है इसका डबबा ठीक है तो आपको grip strength के लिए आपको इस तरह से इसको पकड़ना है और इसको squeeze करना है इस तरह से ये देखिए ये भी बहुत अच्छा exercise है इससे क्या है कि आपके रिष्ट के असपस जितना भी मास्पेसिया है वो कई बर उसके weakness के ज़से भी pain होता है तो वो strength इससे आएगा आपको sponge ball भी मिलेगा दुकान में मगर वो उतना ज़्यादा असरदार नहीं होता है ये gel ball काफी ज़्यादा असरदार होता है मैं अपने patients को भी ये चीज मैं recommend करता हूँ तो ये आपका कोई इसका limitation नहीं आप जतना आप कर सकते हैं घर में बैटे हैं free बैटे हैं आप इसको हमेशा करते रहेगा दोस्तों ये video कैसा लगा अगर आप हमें consult करना चाहते हैं या फिर आप एक physiotherapy student है तो आप जॉइन बटन नीचे आप वीडियो के नीचे विट जाएगा वहाँ से जाकर कि आप मुझे consult कर सकते हैं छोटी सी amount दे करके और ये video कैसा लगा इसे जरूर like करें शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और अगर आप हमारे चनल में नए है तो हमें जरू subscribe कर ले thank you for your support, thank you for your love thank you